mouni roy का टीवी से बॉलीवुड तक का सफर मुश्किलों से भरा हुआ रहा, लेकिन actress ने अपना एक्टिंग टैलेंट के बलबूते टीवी और फिल्म इंडस्ट्री में अपनी अलग पहचान बनाई। mouni अपनी टीवी सीरीज नागिन से फेमस हुई और इसी कैरेक्टर ने उन्हें ब्रह्मास्त्र जैसी बड़ी फिल्म में रोल भी दिलवाया। लेकिन एक ऐसा भी टाइम था जब actress को एक दिन में तीस गोलियां और injections लेकर काम करना पड़ रहा था। ये ऐसा टाइम था जब उनके लिए सब कुछ खत्म हो चुका था। हाल ही में मैशबल इंडिया से बातचीत के दौरान actress ने अपने उस बुरे दौर को याद किया जब वो अपनी हेल्थ को लेकर परेशान थी। रीढ़ की हड्डी में आई दिक्कतों की वजह से actress सीधे खड़ी भी नहीं हो पा रही थी। mouni ने उन काले दिनों को याद करते हुए बताया, नागिन शुरू होने से पहले मैं एक ऐसे फेज में थी जहां मुझे लगा कि मेरी लाइफ खत्म हो चुकी है। ये उतना गंभीर या दुखी तो नहीं था, मैं बस पूरी तरीके से बीमार थी। मैंने झलक दिखला जा नाइन खत्म किया और उसी दौरान मेरी रीढ़ की हड्डी में कुछ प्रॉब्लम आ गई थी और मैं सीधे खड़ी भी नहीं हो पा रही थी। ये बात नागिन शुरू होने से ठीक पहले की है, जब actress को खुद को ठीक रखने के लिए एक दिन में तीस गोलियां और injections लेने पड़ रहे थे। mouni अपने बुरे दौर से मजबूत होकर बाहर निकली और उन्होंने एकता कपूर के शो नागिन के लिए खुद को तैयार भी किया। इस शो ने mouni की किस्मत ही बदल कर रख दी। शो से उन्हें अक्षय कुमार के साथ फिल्म गोल्ड मिली। राजकुमार राव, जॉन अब्राहम जैसे एक्टर्स के साथ काम करने के बाद उन्हें रणबीर कपूर और आलिया भट्ट की फिल्म ब्रह्मास्त्र में जुनून का यादगार कैरेक्टर मिला। आगे आने वाले दिनों में actress नए प्रोजेक्ट्स के साथ भी नजर आ सकती हैं। वह आपका mouni roy के किए इस खुलासे पर क्या कुछ है कहना, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।